बीभी दोनों बठा सिधे फरकटा बजार जाके ठेला समने गारी रुका ए फल वाला बढ़ यहां कोलेटी फल सुस्राल जा रहा है एक किलो पेग पेग जिन्दगीम घर नहीं लाया एक किलो से मां के लिए सुस्राल जा रहा सास के लिए एक किलो से पेग दूसर रुपया मलाई चम चम पेग तब तब बीवी पीछे से करती है वहमर महियां सिंगाडा खाओ बल्दस को सिंगाडा पेग अगर बीवी कर देमर महियां माटी खाओ बले टोकरी माटी पेग बीवी जो कहते लड़का पागल है माशालला थोड़ी देर चुके खाओने पीने का मसल़ा है इसका ख्याल बहुत ज्यादा है लेकिन करूं क्या मजबूरी है ना बोलू तु जाओं कहां 162 किलो मिटर चल के आए अलहम्दुलिल्ला वी को थोड़ा घटा दीजिए आपका बाज़ा आती उत्तम है सुन्दर खुब्सूरत ब्यूटी फुल सब है वी को कम भोलियम जादा मेरी हैसिय से वी को घटा के रखिए और मेरी आवकाद से भोलियम बढ़ा के रखिए आए थे यहां याद नहीं तर देखी आए थे यहां याद नहीं जाना है कब मालूम नहीं सामाने सफर सब ठीक करो कभोगा सफर मालूम नहीं क्योंके ठिकाना गोर है तेरा अबादत कुछ तो कर गापिल ठिकाना गोर है तेरा अबादत कुछ तो करगाफिल कहावत है के खाली हाथ घर जाना नहीं अच्छा क्योंके जागना है जागले अफलाग के साए तले हश्रत तक सोना पड़ेगा खाक के साए तले क्योंके आमल से जिन्दगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी ये इनसां अपनी फितरत पे न नूरी है न नारी है सहाए बेख़ाना ने मिलके अपने वालदाय महतरमा मरहुमा मखफूरा के नाम इतना बड़ा फ्रोगरा हूँ मिन जानी बहुत सारे हैं सिज़िए साब अब गफूर साब मौमद जलील साब और दीगर साब मुथ नासीर साब अमध असीब साब और कौन कौन है बहुत सारे सब भाईयों ने मिलके अपने मा के नाम जलसे चाहलूम का ये फ्रोगराम देखिए जब माबाप घर में हो और जिन्दा हो घर में हो जिन्दा हो बेटा अद्वेटी जो भी है आप उनके खाने का इंतजाम पीने का इंतजाम सोने का इंतजाम ठंडा आए तो कमल रजाई तैयारी गर्मी आए तो पंका तैयारी बरसा तो च्छत्री तैयारी मतलब जब जिन्दा हो तो खिदमत कीजिए और जब दुनिया छोड़ जाये तो उनके नाम पर इसाले सबाब कीजिए यही आवलादों का हक बनता है जब तक जिन्दा हो खिलाईए पिलाईए चुँके एक दिन सब को दुनिया छोड़ना होगा यहां जितने लोग बठे हैं ने एक दिन सब को दुनिया छोड़ देना होगा जितने लोग बठे हैं 30, 40, 50 साल होते होते सब साप फिर यहां दूसरा आएगा मरना होगा हर हाल में मौत से बच ही नहीं सकते हो मौत आएगी हर हाल में मरना होगा चाहे फिरीज में खुच जाओ लेकिन मौत फिरीज से खोल के निकाल के ले जाएगी अंदर गादाग नीचे छुप जाओ मौत खोच के निकाल लेगी घर से छोड़ के जाके खेद बहियार में सुतू महां मौत खोच के लाएगी हिंदुस्तान छोड़ के अरब चले जा पाकिस्तान बंगलादेश कहीं जा मौत जिस दिन होगी मौत आ जाएगी हर दुनिया छोड़ना होगा कफन ओरना होगा खाट में सोना होगा कबर में जाना होगा हिसाब देना होगा जमीन के उपर काम अच्छा होगा तो जमीन के नीचे आराम अच्छा तो जब मरना ही है एक दिन दुनिया छोड़ना ही है तो फिर क्यों न मौत की तयारी करना है जैसे ठंदा आएगा हर साल ठंदा आता है आना है जन्वरी दिसंबर में ठंदा आना है तो जब ठंदा आएगा तो राजाई कमल की तैयारी पहले कर लो वरना जार में मुरेग जब ठंडा आएगा तो तैयारी पहले बरसाथ से पहले तैयारी रखो गर्मी से पहले पंखा जोगाल करके रखो तैयारी ताके इत्मिनान हो जैसे बोलने से पहले बाजाग तैयारी फूल हार बनाने से पहले फूल की तैयारी बठने से पहले कुर्सिक तैयारी रोशनी से पहले जनलेटर की तैयारी खाने से पहले भाद की तैयारी सोने से पहले घटियाग तैयारी सोस्राल जाने से पहले रस्गुलाग तैयारी तो मौत से पहले मौत की तैयारी इनके लिए करना क्या होगा जब माजान सुनो तो मस्जिद के अंदर चला जा मसले पे जाके सजदा कर ले मस्जिद से निकल के घर घुसो माबाप को देखो तो खिद्मत कर लो अलमा किसे मिलो तो महबत कर लो मिलाद में बैठो तो अमल कर लो कौरान रखते हो तलावत कर लो समाज में बोलो तो इनसाब कर लो मौत आएगी लेकिन मौत की दुआ मत मंगना जिंदगी की दुआ मंगना ए मौला मेरी उमर और लंबी कर दे ताके दिल खोल के सजदा कर से आज के लिए दुआ बुड़ा पुछिएगा चचार सब घर में ठीक ठाक है बल हाँ मौला सहेब सब ठीक ठाक है अल्लास दुआ करते हैं कि हम लोगों को उठा ले एक दम जूटे अच्छा कोई मर ना चाहता है एक बुड़ा पुछिए हाँ चचा घर में सब ठीक ठाक हो कि नहीं हो बला अल्लास दुआ कर रहे लिए मौलास आए कि हम लोगों के जल्दी उठा ले ठीक हतलो हम बले चचा कितनी जल्दी उठना चाहते हैं छे मैनास बस दुआ कर रहे हैं हजरत दिखिए अब अल्ला कब कुबूल करता है हम बले चलिए मेरे साथ चचा चरस्फरमा सामने एक आरह हजार में हाथ उठाए धाए से दुआ को बूल सिधेर नौम बला हजरत बड़ी डर लगता है बले फिर मूँ का चिकना ता पिर मूँ का चिकना ता कि मरना है मात की दुआ मात मांग ना हराम है जिन्दगी की दुआ मांग एए मौला हुमर लंबी कर दे ताके दिल खोल के सजदा कर सको ते नाका के बिन देखे उनके नाम बगलियों को सजाता रहा गरों को सजाता रहा नभी से मुलकात ना हुई नभी पे दुरुद परता रहा नभी से बात नहीं हुई नभी पे सलाम बढ़ता रहा उसी आका की कवरों में दीद होगी हम सुनी गरीद की उसी दीद होगी ये लोगो मौत हर हाल में आएगी माबाब जिन्दा हो अभी वक्त बचा है खिला पिला लो अभी टेम है अभी खाना हो ना खा रहा अभी लाके बेटा दुचार है नाती पोता है जब जोरत पड़े मोड तरफ जाओ बजार तरफ भरकटा तरफ देखो कि कुछ मिल रहा है लाके बाप को हाथ में देदो मा के हाथ में देदो मां गरम-गरम कुछ मिल रहा तक खाली जी दुआ कीजी हम कल पर देश जाएंगे मां तिरी दुआ साथ जाएगी मां मुसीबट टल जाएगी अभी खिला पिलाने टेम है क्या है लेकिन हम लों का सिस्टम अलग जब माबाप खाते पीते रहेंगे तब तक ना बेटा का धयान ना बेटी ख्याल ना क्या करते है नादी पोता ख्याल जिस दिन खाटी पकड़ लिया उस दिन रस माला है खाना बन रस माला है बेटा ले लेके दोड रहा है तीन चार बेटा है दमाद लेकी आ रहा सेव बेटी एकदम मुर्गी जबा करके शुरवा है एकदम रोटी चार रहा है हैं है बुगाट टुकूर टुकूर खाली डेख रहा है बापा के सामने खड़ा है बुड़ा है पाचान ले थे हैं अब बैटा खाली चुप चाब बाप देख रहा है इस 쓰uga होगा हुआ बुट्घा हां आंत गुड़ा ऊपर हां खिला नहीं पाया है खाने टे में गुलगुला नहीं दिया हर जो मुह बंत रसमल है इधर से इधर अंगूर यहां फाल यहां दूद यहां होरलिक्स बुलवा बीच में सुतल है लगता है फाल के गोदाम का यही मारजन को कमपनी कुछ दिन मचबो करता फाल देखे के को खयाल कुछ नहीं कोई नहीं बहु पर धयान कहां नहाई कहां गरम पानी कहां बैठी कोई जिस दिन सास खाटी पकड़ लिए उस दिन तमाम बहु इदम दोड़ते दोड़ते दूद लेके एक दम कटोरी लेके एक दम यौटाल दूदारे बाप मैया मां हम चोटकी आयो मां हां बुढ़िया बचरा चुप चाहाँ बुड़िया देख रही है Sydney मूह में देखते हह अ ईक दूदारिव जबदार्बा पला देती है अब लिए बचार 날 और लाकिन पानी अब दूदार पत्वर्दिटी यह दुदार प्म क्हों होगां अब व मत वह करता हैं यहकर की पूपा हूँ पूरे गाउं में चर्चा ए दीदी हमरे दुद्वा पिक मर लो दीदी हमरे यहां था फिल को अर्ला रू निकल गेलो हम ओले मर लो ने तु जगब कोई मर देली अभी किला फिला दोवा ले याद रहे माबाप घर में जिंदा है तेरे लिए दुद्वा की गैरंटी है अजमेर बाद में जाना कलियर बाद में जाना कचोचा बाद में जाना बरेली बाद में जाना पिली भीद बाद में जाना कलि बगदाद बाद में जाना मक्का मदीना बाद में पहले घर में आके देख अगर माबाप जिंदा है खिद्मत कर चेहरा देख पहब होगा मुदीना जाओगे मुस्तफा भी राजी होगा अला भी राजी होगा अला वाला भी राजी होगा अरे माशाला बहुत अच्छा है माशाला बहुत अच्छा है माशाला बहुत अच्छा सुभानला एक बात बोलियो क्यों अरे बोल दियो अगवत वकी तुर बस्तियां दश्टे किया गाश होकी हो बहुत बढ़ी बहुत है महबत है बहुत अच्छा है क्या हमारे सा हमारे यतने शोरा खुतवा बैठे हैं माशाला कोई किसी से कम नहीं है घंटों घंटा पढ़ते हैं बड़े बड़े जलसा पढ़ मियां भी दोनों बठा सिद्धे भरकटा बजार जाकर ठाला समने गारी रुके एफ़ल वाला क्या से क्या हो जा रहे हैं आप लोगे महबत कब तक बैठे हैं आप बाप दादा पुराना सिश्टर नहीं लाया एक किलो से माना नहीं वहां जाना जारा सास के लिए एक किलो स पहले खाना अगर बाद में लाटी सब्सक्री माटी पेग पुझे का चचा मिल दवा ना सुन मिन की बल घरवां कोई नहीं हो खली बुड़ी है मचला है अगर खनवाट में बुड़ी है कहां जल ले अजय आप बहाना अगर पहले मिलाद बाद में खाना दस एकारव भच्टी बच्टी उफ शलार केग मलोना हो रहे शाला सलार दुग मलोना मचल हो शलार करना सुरू कर द सलार दुग मलोना खन हो बार एक बच्टो रहती है लेकिन माशालला आपनों का ख्याल रखा जा रहा है चूंके सब भाईों ने मिल करके सब बेटों ने मिल करके मा के नाम बस यही आउलादों का हक बनता है कि माबाप अगर है तेरे घर में तो कसम गुदा कि तुमारे घ आप बाद ही मेरे पासा माबाप को छोड़के पीर सहीब के चकर में डिर्डिर महीना पागल है पीर सहीब आगए अरी बाप हजरत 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 आगे पिछे काजू किसमिस चोहड़ा गड़ी बदांग बूला क्या कहता है अखरोट कुटी खाओ से उसको भी देता है हर बाप को कभी गुल-गुलाज भेट नहीं होने दिए अरी हजरत को खिलाओने कौन मना करता है लेकिन माबाप को खिलाओ जिनके बारे में आका जनाब मुहम्मद रसुल्लाव वर्माते है मौलिदेन की दुआ गारेंटी कुबूल होती है उनसे दुआ करा हम लोग के पा या भायात बे नमाजी गोदाम ये ढुका पनीम क्या होगा है अजब हाल अजब रंग है इसलिए याद रख माबाप अगर है तो खिदमत कर चुंके मेरा अकीदा है मरने के बाद जो कुछ हम करते हैं ये उस रूहों तक रूह तक पहुंचता है इस आले सबाब जो हम करते है ये सुन्नी बरेली मसलके आला हज़रत का अकीदा है हम जैसे जो कर रहे हैं ये पहुंचता है इसलिए नोजमानों अभी वक्त बचा है टायम है माबाप अभी जलता फिरता है कुछ खिला लो अच्छा है इतने लोग बठे हो इतने लोग बठे हो आपके भरकटा बजा खिला बजाते हैं अबी सबसे सता फॉल में देखिए घपठेला में इतना बड़ा बड़ा शेब 80 रुपिया-100 रुपिया कीलो देता कि बाप के हाथ में दे दे या मां के हाथ में दे दे माँ यह सेब खाना दो तिन दीन रखके दूआ करना मा हम कल जा रहे हैं धनबाद की भोकारो टाटा या पर कलकता या फिर गुजिरात बंबे नहीं जुँ भी बेटा तौफिक नहीं इतना ठंडा आगिया तौफिक हुई कि एक किलो डबा बापको लाके देदें बाबा तो इस चोवन परासे उखा के गरम पानी पीछ के सो ये अराम कीजिए हम कमाएंगे तु दुगा करना तौफिक नहीं होती है जिस माने तेरे लिए हाँ चल मैं मिठाई बान के लाके खिलाई कभी तुमने मा के तरफ धयान नहीं दिया तरी माने मूरी लाके बान के खिलाई कोई देता था मा नहीं खाती थी बाप बजार से गुजरता था महां पोकेट में पैसा होता भूक होता लेकिन फिर भी बाप न जाने लगे गारी बाव उच्टैल सेलुन भुषेगा देड़ सु रूप्या सेलुन हो लाग फेशवास फरन लवली छील चाल के निकलेगा लगता सूपर इस्टार महाराज निकला है गारी फोंचेगा देड़ घंता मियां भी दोनों बठा सिधे भरकटा बजार जाके ठला जारा सास के लिए एक किलो से फेग दूसर रुपया मलाई चंचंचंव फेग तब तब बीवी पीछे से करती है वहमर महिया सिंगाडा कहा हो बल्दस्कों सिंगाडा फेग अगर बीवी कदे हमर महिया माटी खाओ वाले टोकरी माटी पेग बीवी जो कहते लड़का पाग कि या रसुल आल्ला मैं अपने अम्माली देन को कांदे पे बिठा के मक्का लेगिया पेदल चला फिर हज कराया पिर पैदल घराया या रसुल आल्ला ये सिलसिला साथ बार हुआ क्या माबाब का कदा कर दिया प्यारे आखा जनाब मुहम्मदु रसुल्ला वर्माते जब तुम पैदा हो रहा था उस वक्त जदका कितना जटका लगा था उस एक जटके का भी तूने हक अदा नहीं किया